सब्सक्राइब कीजिए NEGA NEWS को और बेल आइकॉन को दबाकर दुनिया भर की ताज़ा खबरें पाइए सबसे पहले।
दोस्तों, दूसरे टेस्ट मैच में भारतीय टीम की जीत होगी या नहीं, इसका जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच इस समय टेस्ट सीरीज का दूसरा मुकाबला खेला जा रहा है। इस मैच के तीसरे दिन दक्षिण अफ्रीका ने कल के स्कोर 36 के आगे खेलना शुरू कर दिया है। इसके बाद दक्षिण अफ्रीका ने 5 विकेट सिर्फ 53 रन पर ही गंवा दिए। हालांकि इसके बाद Quinton de Kock, Faf du Plessis, Keshav Maharaj और वर्नन फिलेंडर ने अच्छी पारियां खेली। इसकी बदौलत दक्षिण अफ्रीका की टीम इस संकट से उबर आई। तीसरे दिन के अंत तक दक्षिण अफ्रीका की पूरी टीम 275 रन पर ढेर हो गए। ऐसे में अब भारत को 326 रनों की बढ़त मिल चुकी है। हालांकि भारत के पास आज दक्षिण अफ्रीका को काफी कम स्कोर पर आउट करने का मौका था, लेकिन कुछ ऐसी गलतियां हुई जिसकी वजह से ये नहीं हो पाया। गलती नंबर 1, भारतीय कप्तान विराट कोहली ने 41वें ओवर की दूसरी गेंद पर एक कैच छोड़ा। ये अगर कैच वो पकड़ लेते थे तो भारत को काफी बड़ी मदद मिलती थी। गलती नंबर 2, भारत के फील्डर के पास स्लिप में कैच के काफी मौके आए थे, हालांकि वो उन्हें लपकने में नाकाम रहे। गलती नंबर 3, भारत के लिए इस पारी में ईशांत शर्मा को रनअप के बाद पिच पर दौड़ने की वजह से 2 बार चेतावनी मिली। इस वजह से उन्हें गेंदबाजी से रोका ना जाए, इसलिए कप्तान विराट कोहली ने उनसे ज़्यादा ओवर नहीं करवाए। अगर ऐसा नहीं होता तो ईशान भारत को विकेट जरूर दिलाती। चौथी गलती, भारत के खिलाफ केशव महाराज और फिलेंडर की जोड़ी ने शतकीय साझेदारी निभाकर स्कोर को आगे बढ़ाया और इन दोनों के खिलाफ आक्रामक गेंदबाजी से सफलता मिल सकती थी। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच के बारे में, क्या भारतीय टीम इस मैच को जीतने में कामयाब होगी या नहीं? इसका जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। साथ ही इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।